इसमें वित्ये सायता प्राप्त किया करते थे कहने का भाव ये है कि इतना सेठ होक है इतने पैसे घर पर होते हुए शर्वे सुख होते हुए जिस पुन्यात्मा में प्रमात्मा की तडफ है उसकी चाहा है तो उसके पूरवजन के पुनकरमों में कोई कमी नहीं होती है उसके संसकार में कोई कमी नहीं लेकिन कमी है कोई तरूटी है तो तत्व ग्यान और प्रमसंत की होती है उसकी पूरती के लिए प्रमात्मा स्वम आकर के उस प्यारी आत्मा को उस मत्हुरा के अंदर मिले जब धर्मदास्टी तीर्थ यात्रा पर निकले हुए थे उस लोकवेद के अधार से प्रमात्मा धर्मदास्टी को बता रहे हैं कि तुम जो ये तीर्थ असनान करने जाती हो ये बहुत ही वेर्थ है इसका कहीं यूज नहीं है और इन यातराओं से आपको पाप ही पाप लगता है पुन कोई मिलता नहीं ब adverti आपकी सास्तर अनुकुल नहा होने से सास्तर अनुसर नहा होने से गित अजि अज्द है नमर सुला के सलोक नमर तेइस अनुसर कि यो सास्त्र विदी को त्याक खर्मन वाना आचन करते हैं उनको नए तह कोई सु manure होता है नए उनकी गती होती है और नए ही उनका कोई सिध्धी प्राप्त होती है अर्थात योज्लेस तो तुँ म साधना कर रहे हो हरे राम अरे करसन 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 अरे हरे राज दे राज दे स्याम मिला दे ओम नमे सिवाए ओम भगत वासु देव नमे ये मंतर ही जाप करन के नहीं है क्योंकि पवितर गीता जी में कहीं भी इन मंतरों का प्रावदान नहीं है और कोई आदेस नहीं है श्रीमत भगत गीता और पवितर चारों वेद ये गौड गीवन स्परिच्वर नौलिज है ये परमात्मा का दिया हुआ अध्धात्मी ग्यान है इस ग्यान में जो लिखा है विधान है उसी का हमने पालन करना चाहिए इसको चाग कर यदि हम किसी लोक वेद के आधार से किसी किसी भणी के कैनत है में कोई अन्य साधना कर रहे हैं तो वो शास्तर विद्धी रहीत है और जो वेत है जिस कारण से हम प्रमात्मा के दोसी होते हैं जो विधान को तोड़ देता है वो अपराध ही होता है धाराचे छोटी होया बड़ी अपराध उसको ने कर ही दिया तो अपने सद्गरंथों में लखी हुए प्रभु के आदेस का पालन करना चाहिए श्रीमद भगुत गीता में अध्धाय नमबर तीन के सलोक नमबर दस से लेकर पंदरा तक सपष्ट किया है कि जो यग नहीं करते ये पांच जो यग नहीं करते वो चोर है और यग करने के लिए बता है कि उस पूर्ण प्रमात्मा को इश्ट रूप में पुज्य मान कर उसकी भक्ति करो तब आपके सास्तर अनुकूल करम बनेंगे उन करमों का फल पिर प्रमात्मा आपको देंगे वो आपके पुन्ह होंगे और गीता जीर अज्धाय नमबर आठ के स्लोक नमबर तेरा में कहा कि ओम इती एक अकसरम बिरम विभारन मामन समन ये परियाती तजन देहं सायाती पर माम गतिम यो गीता ग्यान दाता बिर्म कहता है कि मुझ बिर्म का माम बिर्म मुझ बिर्म का कि ओम एक अक्सर यही है उचारन करके सिबन करता हुआ ये परियाती तो जन्देहम जो सरीर ट्याग कर जाता है सायाती परमाम गतिम वो ओम के सतर की ओम नाम के जाप के सतर की जो परमगती होनी है यानि ब्रहम लोग प्राप्ती होती है ओम ब्रहम का मंतर है और ब्रहम लोग में वो सादक चिला जाता है गिता जी अद्धाय नमबर आठ के स्लोक नमबर 16 में लिखा है कि ब्रहम लोग परियंत भी सभी लोग पुन्रावरती में हैं वहां गए हुए प्राणी भी फिर अक्पुन अक्सीन होने पर फिर तोड़ा सी लाख यूनियों में अन्य प्राणीयों के स्रीरों में कस्ट उठाते हैं इसलिए गीता ग्यान दाता कहता है साथ में जहे के अठारमे सलोक में के मेरी भगती भी अनूतम है मेरे वाली गती भी अनूतमाम अती ऐसरेश्ट है क्योंकि गीता जहे नंबर चार के सलोक नंबर पांच और नो में गीता जहे नंबर दो के सलोक नंबर बारा में गीता ग्यान दाता कैता है रजुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुकी है आग गए भी होंगे ये ना सोच कि हम अभी अभी जन्मे हैं इसलिए गीता जी धाय नुमर 15 के सलोक नुमर 1 से लेकर 4 में 16 और 17 सलोक में सपष्ट किया है कि जब तत्वदर्सी संत मिल जावा है तत्वदर्सी संत कैसा होगा इस उटे लटके हुए संसारूपी वर्क्स के सभी पार्ट्स को सभी भी भागों को भिन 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 बतावगा सहवेद विद वो तत्वदर्सी संत है और उसके पस्चाथ इस अग्यान रूप इस सारे अंदकार को तत्वद ग्यान रूपी सस्टर से काट कर अर्था तत्वद रसी संद से यथार्थ ग्यान समझ कर उसके पस्चाथ गीता जी अज्धाय नंबर पंदरा के सलोक नंबर चार में कहा कि उसके पस्चाथ परमेश्वर के उस परमपद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद ये सादक फिर लोट कर कभी वापस जनम मर्दू में नहीं आते और जिस परमेश्वर से संसार रुपी वर्क्स की परवर्ती विस्तार को पराब्द हुई है यानि जिस ने सारे बर्बंडों की रचना की है संसार रुपी वर्क्स को रचा है और वो परमात्मा उसी भगवान की उसी की पूजा करनी चाहिए सपष्ट सर्वा भाव से उसकी पूजा करनी जी गीता जिद्धाय नमर 15 के सलोक नमर 16 और 17 ये तीन पर भूबताई है एक सरपुरस ये बिर्म है अक्सरपुरस ये पर बिर्म है और उत्म पूरस तु अन्य परमात्मायति धारते वो परम अक्सर बिर्म है जो सरपुरस और अक्सरपुरस से अन्य है वो परम अक्सर बिर्म है जीता जिद्धाय नमर 8 के सलोक नमर 1 में अरदुन ने पूचा परम इस वर वो किम तत्बरम जो आपने साथ में द्धाय के 29 में सलोक में जिसके विशे में कहा है कि उस तत्बरम को और पूरे धातन ग्यान को और सब कर्मों से जो जान लेता है वो तो जनम और मरतु से छूटने का ही जरा मरन से छूटने का ही प्रियतन करता है जरा मने हूढ ड़्धापा द्धापा, मरन अने मरतू इस कष्ट का निवारण ही चाता है वो यहासन सार की कुछ भी वस्तों की डिमांड नहीं करता तब अर्दुन ने पूछा फिर वो किम्तत ब्रम वो भगवान कौन है जो आप से भी अन्य है गीता ग्यान दाता ने आठ में जाय के तीसरे स्लोक में कहा कि वो परमक्सर ब्रम है तो पुनात्माओ वो परमक्सर ब्रम और उसकी साधना और पूजा गीता ग्यान दाता कहता मैं नहीं जानता और उस परमात्मा के पाने के विस्तार के साथ जो डिटेल दी हुई है वो गीता जिए जाय नुम्र चार के सलोक नुम्र बतीस में कहा है कि जैसा कि मैंने आपको जाय जाय चार के सलोक 25 लेकर 31 तक जो ग्यान दिया है कोई देवताओं की पूजा करता है, कोई के वरत रखता है, कोई समझ जाय करता है कोई प्राणायम ही करता है, कोई योग अभ्यास करके संतोष्ट है और ये सभी अपनी साधनाओं को पाप ना सक जानते हैं, नहीं इन सभी धार्मी कंश्ठानों यगों के बारे में सचीदा नंद घनबरम की वानी में विश्तार के साथ कहा गया यहाँ अनवाद करता होने caอठे 22 अन्रथ कर दिया है, सचीदा नंद घनबरम का आर्थ कर दिया है, बेद की वानी नहीं, गीताजी धार नूब शत्रा के सिलोक नूबर तेिस उन्हें अन्ररे में ब्रह्म ने किया हुआ सचीदा नंद घनबरम, वहां से देखना तो यहां सचीदानन्द घनब्रम ने अपने मुखहारविंद से उचारित करके जो ज्ञान दिया है वो ब्रह्मने मुखह कहलाता है प्रमात्मा की वाणी में विस्तार के साथ का आगा है, उस तत्त्व धरशी संतों के पास जाकर समझा वो तत्त्व धरसी संत, तुझे पर्मात्म्रत्व का ज्यान कराएंगे, उनको डण्बद प्रनाम करके वी नमर भाव से पछसंड करना उसके लिए बताया है कि सत्रमे जहय के टेईसमें सलोक में कहा कि ओम तसतिती निर्दे से बर्मने त्रिवित समरता है ब्रहामना तेन वेदा यगावी हिता पुरा ये विद्वान पुरुष, बुद्धिमान विक्ती, ब्रहामन का अरत विद्वान पुरुष, बुदिमान विक्ति जो प्रमात्मा को पैचान चुका है अच्छी आत्माई, भगता आत्माई ये सभी ब्रह्मन कहलाते है कहते हैं उसमें प्रहरम के अंदर अच्छी आत्माई उसी आधार से साधनाई करती है तो यहाँ सबच कर दिया है कि मैं तो जानता नहीं लेकिन सचिदानन्द गंब्रम का तीनक्षर का मंत्र है नथिं अलस और अब बता रहा है मेरा कि ओम मंत्र है नथिं अलस और कोई मंत्र नहीं तो उस ओम तत्थ पूरुन प्रमात्मा के पाने का जो मंतर है साधना है उसके विशे में कहा कि तत्व दर्सी संत बतावेंगे तो पुनात्माओ ओम तो इसने कलियर करी रखा कि ओम तो मेरा मंतर है और तत्य सत्य सरपुर्स अक्सरपुर्स और पर्मक्सरपुर्स इन तीनों के तीन मंतर है सरपुर्श ये बर्म है इसका मंतर ओम है अक्सर पुर्श ये परवर्म है इसका मंतर ये तत है तत सांकेतिक है यहां पर और परम अक्सर बर्म इसका मंतर सत है और ये सत भी सांकेतिक है ये तीनों मिल करके एक जाप बनता है जिसको तेन विधी से ही, तिर विधे समर्द है तीन रही परकार से इसका सीमरन होता है जो दास बता सकता है इस पर शुपषबर्माड में किसी के पास नहीं है क्योंकि धरमदास दी को भी प्रमातमाथ में सब घ्रकर क smokes कहाता, धरमदास तो इलाख दौआ ये सार सब्द कहीं बार ना जाई सार सब्द बार जो पढ़ी बिचली पीडी हनसनी तेरी अब पर्थम चर्ण में कलियोग में प्रमात्मा स्वेम आई और लाश्ट का जो कलियोग का चर्ण होगा वो करत गनी परानी हो जाएंगे मासा हारी होंगे सराब कवाबी दुराचारी इस्त्री पुरस बुरा हाल हो जागा वो बगती के योग नहीं रहेंगे अब ये बीच की करीम है ये अब बिचली पीडी है सन 1947 से भारत सौतंतर हुआ और भारत वर्स विश्वे की युनिवरस्टी है अज्धात्मे की युनिवरस्टी है विश्वे की और 1947 से पहले कोई सिक्षा बारत मन नहीं थी अब उसके बाद ये सिक्षा का दौर सुरू हुआ अब बिचली पीडी के हंस आप हैं जो की आपको ये अनमोल ग्यान बताने का आदेस है पर भूका नहीं तो ये अब भी रहसे नहीं खुलता आप कितने पुनकरमी प्राणी हो कि इस बिचली पीडी में जनम और मनुसरीर और फिर ये ग्यान आप तक पहुँचा आप उस पर मातमा की कितनी प्यारी आतमा हो लेकिन आप बालक हो बालक अपने आनी और लाब को जल्दे सी जानता नहीं फिर आप बड़े हो जाते हो फिर आप औरों को भी ग्यान देने लग जाते हो तो यहां आने से आपकी बालबुधी समाप्त होगी तत्वग्यान से युक्त होगे आप तो तरोटरोगे और आप रुक नहीं सकते और हजारों को बताने की चेश्टा करोगे मनने ना मनने वह बाद दूसरी है उसके भागे और दुर भागे साथ है दरम दास तो एलाख दौाई ये सार सब्द की तबार न जाई कितने दालू परमात्मा कि ये दुष्ट लोग ये नकली संथ इस मेरे ग्यानकोरी नामों को याद कर लेंगे और ये नाम देना शुरू कर देंगे ये अधिकारी नहीं होंगे और काल के जालम इन पराणियों को ले जाएंगे पुन्यात्मा ओधिकारी बिना कोई भी कारी ये सफल नहीं होगा जैसे कोई नकली इस दास से नाम लेकर के और फिर आप कहीं नाम देने लग जावागा तो वो डुपलिकेट परमान पत्र बना रहा है वो दुस्मन है उन पराणियों का क्योंकि वो अधिकारी नहीं है अब जैसे अनधिकारी को ड्राविंग लाइसेंस है बनवाए लो अगर वो गल्त बना रहा रहा है तो दुन्नों इस दावगी बनाने वाले की भी बनाने वाले की भी एक छोटी सी बात है ऐसे ही ये विद्धान है परमातमा स्वेमाई तब अकेले ही नाम दिया करते थे तोंसे ट्र लाक्सिस थे और अब भी दास के उपर मेर की है और ये चोए करोड़ चोए अर्बं आदमी नाम ले लिए नाम मत देना है ग्यान अब आजकल मालक न दिया कर दी ये आदोनिक तकनिक हमारे पास है ये सेटे, लाई, ट्री, समचे, सारा विस्वे बैठकर एक समय में सत्संग सुन जो और नाम दे जैं सब कुर्बगती कर लो दो अक्सर की बात है नाम के उपर विस्वास होनार बगवान पर विस्वास होना मुश्किल बना जिया इस काल ने इस लोक वेद को अगे अडा रखे हैं इस लोक वेद का इस अग्यान का दंत कताओं का नास करने के लिए इतना मेहनत प्रियतन करना पढ़ रहा है इतने परमान देने पढ़ रहे हैं और जिसमें ये अग्यान हट जागा फिर तो दो अक्सर की बात है कभी रीजगोड और यह यह मर्यादा है, यह मर्यादा रखना और यह मंतर जाब करनो, बगवान से डरना, पाप नहीं करना, मौक्स हो जाएगा, दो अक्सर की बात है, अब परमातमा को परमातमा सिद्ध करना कठीन हो रहा हमारे लिए, लेकिन अब यह कठीन काम बहुत आसा होने वाला है, बदीमान समाज है, यह बिचली पीठी है, परमातमा का आदेस है कि बिचली पीठी जबाओगी, सब को पार करूँगा, सब को पार करेंगा, यदि आप मर्यादा मरहे और इस दौर को छोड़ कर नहीं जाओगे, आप सभी पार होगे, परमातमा को मालूम है, यह काल इनको भगती नहीं करने देता है, लेकिन फिर भी आपकी तडफ, माली जी आपसे भगती साधना गढ़ी नहीं बढ़ पाती है, तो आपको एक न्यारी तडफ बनती है, यह बगवान आद बंतर ना हुए, यह परमातमा आद ने तनियम नहीं हुआ, यानि ऐसी की भगती है,